विधेक पर बोलने का मोका जो दिया है आज दक्ष मोदे जी मैं जम्मो कश्मी राज्यस्तित जम्मो लोगसवा का जन्म प्रतिनिदी हूँ और मैं अभार प्रेट करना चाहता हूँ मानने प्रधान मिंत्री श्री निरेंद्र मोदी जी का और आदर्नियों ग्रह मंत्री अमिशा जी का जिन्होंने जम्मो कश्मी के पुनर गठन का विधेक और प्रस्ताव लाया है अद्यक जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये लाखों करोडों देश वक्त लोगों का सपना था जो आज पूरा हो रहे जा रहा है तीन सो सत्र हो चाहे पैंधिस ए हो ये एक कलंक था यो नहरू ने हम जम्मो कश्मी के लोगों पर थोपा था अद्यक जी अद्यक जी मैं बताना चाहता हूँ कि जम्मो कश्मी के महराजा हरी सिंग जी ने 27 अक्टूबर 1947 को जम्मो कश्मी का पूर्ण मिले भारत के साथ किया था तब राजा ने कोई शरत नहीं रखी थी पूर्ण मिले हो चुका था तो ये 370 उसके बार कहां से आई ये किस ने लाई ये किस के कहने पर लाई गई तो ये कांगरस बताए ये क्यों लाई गई और जम्मो कश्मीर के लोगों पर क्यों उसको थोपा गया अदक्श मोदे जौहला नहरू ने शेख अब्दॉल्ला के कहने पर 370 जुगल जी बोल रहा है उनको बोलने दीजे प्लीज माने सदश ये माने सदश ये आज जुगल जी अदक्श मोदे यहां मेरे से पहले जो वक्ता कांगरेस के इनिश तुबारी जी बोल रहे थे वो योःला नहरू जी का बड़ा गुनगान कर रहे थे और चेहरे थे के जम्मू कश्मीर को जोड़ने का काम जो है वो योःला नहरू ने किया है उनका कहना था कि जम्मू कश्मीर को जोड़ा है मैं जह कहता हूँ कि जोहलो नहरू ने जम्मू कश्मीर को तोड़ा है यह जो आज पाक अकोपाई कश्मीर है यह जोहलो नहरू की देन है यह जो कलंक हमारे माथ्यों पर लगा हुआ है यह जोहला नहरू की दिये ने आज जहा आपोजिशन के सदन के लीडर जो है वो कह रहे थे कि अबे पी-योको कर क्या होगा पी-योके हमें लेना है यह हमारा देनी निचे है लेकर पी-योका दिया किसने था कभी इसको भी जाद करिएगा और फिर जुहारला नहरू और कांगर्स को जार करना मुखदे अदेख्ष मुखदे जुहारला नहरू ने शेख अब्दूला के कहने पर 370 को जमू कश्मीर पर धोपा और बाद में 35 को भी धोपा अदेख्ष मुखदे जी यव तिन सो सतर सम्जान में जोड़ी गई तब भी सरदार भल्ला भाई पटेल बीम रॉब अम्बेकर और शेमा परशार मुखदी ने इसका विरोज किया था लेकिन स्वाब्त की राजनिती को मदा नजर रखते हुए जोहरला नहरों ने फिर भी इसको जुड़वाया था अदेख्ष मुखदे जी आखे 307 ने जमु किश्मीर को दिया क्या आज तक जमु किश्मीर को 307 ने दिया क्या अदेख्ष मुखदे 307 ने बारेल के साथ दोरीयां बढ़ाने का काम किया है ना बिजनस को बढ़ने दिया और वे रोजगारी बढ़ी बरश्टा चार बढ़ा और अंतुक बाद बढ़ा यही 377 ने दिया और 377 ने जम्मु कश्मीर के लिए रोगों को कुछ नहीं दिया अध्यक्श मोदे वे रोजगारी की अगर बात करें जम्मु कश्मीर एक ऐसा राज़ है यहां कोई कारखना लगाने को तयार नहीं है जम्मु कश्मीर का जम्मँ रोजगार के लिए दूसरे परदेशों में जाता है माता वेहनों को भी कोई रोजगार नहीं मिलता और इसका कारण एक ही है कोई भी बड़ा कारखाना जम्मू कश्मीर में लगाने को तैयार नहीं कारण बहां जमीन ही नहीं खरीज सकता किराय की जमीन पर कब तक कोई कारखाना चलाएगा और क्यों चलाएगा आखिर ये विचार करने जो किया बात है मोदे में आपको बताना जाता हूँ आजुश्मान भारत आदने नरेंदर भाई मोदी जी की देन है और गरीबों को इसके बहुत बड़ा लाव मिलता है लेकिन जम्मू कश्मीर के लोग इस आजुश्मान बारत संकीब से भी बंच रह जाते है उन्हें दूसरे प्रदेशन में अस्पितालों में जाना पड़ता है कारण यही है कि वहां कोई बड़ा अस्पिताल नहीं है और कोई बड़ा अस्पिताल घोले के लिए भी तायार नहीं है और यो शोटे मोटे हस्पिताल वहां पर हमारे हैं भी तो कोई वहाँ डक्टर जाने के लिए तयार नहीं है और ना कोई कारखा ना लगाने के लिए तयार है ना कोई हस्पिदाल खोने के लिए तयार है और लगाएगा भी क्यूं? क्यूंके उनके बच्चे कालिज में पढ़ नहीं सकते उनको वहाँ पर बढ़ने की अजाज़त नहीं है वो अपना घरवाँ नहीं बना सकते वहाँ पर कोई कारोबार नहीं कर सकते इसलिए कोई जमुकिश्मिर में जाने के लिए यह ताजार नहीं है यह है दफ़ा तिन सो सतर ये दिया है तक दफ़ा 377 ने जमुकिश्मिर के लोगों को और बश्टाचार चरण सीमा पर बश्टाचार को भी लगाम लगाने के लिए कोई खास कानून जो है वो नहीं है अब एक्ष मोदे जी बिडम बना तब हो गई जब पिछले दिनों बहुत ही इतिहासिक और सासिक यो एक बिल था जो नरेंदर भाई मोदी जी की सरकार ने लाया और ये था समानिय बरक के लिए समानिय बरक के ग्रीबों के लिए 10% अरक्षन का बिल यो पार्लिमेंट में जब पास हुआ तो पूरे देश बर में जवाली मनाई गई खुशिया मनाई गई स्वाने बरक के लोगों को भी इनसाह मिला लेकर जम्मू के लोगों में नहीं राशा थी क्यों? कि जम्मू के जम्मू का श्मीर में ये जो कानून था वो लागू नहीं हो पाया कारण 370 थी क्योंके वहां का अलग समिदान और जब तक वहां की असेंबली से कानून को पास नहीं करती तब तक ये अलगों पर लागू नहीं होता इसलिए लोग चाते हैं कि जम्मू के श्मीर से जबा 370 और पैंसी से हटे और जब कोई अश्य कानून लगे तब उसे ले लेना जब कोई अश्य ना लगे तब उसे नहीं लेना मन मर्जी और कोई नियम बहांपर नहीं था मोदे मैं बताना चाता हूँ कि ये जो अंतकबाद है ये भी 370 की ही देन है और अंतकबाद ने हजारों लोगों को मोद के गाड उतारा निर्दोश लोगों को मारा देश के कोने कोने के जवान सैनकों की शहाद दे हुई मैं पूछना चाता हूँ नियुक्तों से यो 370 की बकालत करते हैं जब थी 370 तब क्यों आया अंतकबाद अंतकबादियों की भी बकालत करते हो 370 की भी बकालत करते हो यही आप लोगों का चृत्र है पोटा जैसे कानून को भी आप लोगों नेटिक ने नहीं दिया तो कैसे अंतकबाद खत्म होगा महदे मैं कहना चाहता हूँ कि यह जो दफ़ा 370 है इसने जम्मू कश्मीर को पिछले हुए परदेशों में ले आया और जब हम नेटाओं से इन से पूछते हैं कि भी आप दफ़ा 370 पेंटिज़ को क्यों को आप पकट कर रखे हो तो कहते हैं मुझे एक बड़े बिष्ट लेते ने कहा कि जम्मू कश्मीर की एक अलग पहचान है तो मुझे क्या करेंगे ऐसी अलग पहचान को जो पूछने पर कि जब मुझे शिनूर की बेटी अगर दूसरे राज में विहाई जाती है तो उसकी पहचान ही चले जाती है यह अलग पहचान उसके रिष्टा ही गदम हो जाता है माँ, भाप, बाई, बेहन वो कोई उसके रिष्टादा नहीं रहते और वो जम्मू कश्मीर की नागर भी नहीं रहती और वो संपिती का अधिकार भी नहीं रहती और मैं आपका बताना चाता हूँ मोदे पिछले दिनों ही मेरे पास दो तिन बहने आई उन्होंने कहा किसी का शादी जो है वो पंजाब में और किसी की शादी जो दिली में हुई थी अगसमाद कोई गटना गटी दुर गटना गटी उनके पत्ती की डच हो गई और यो सस्राल बालों का महोल ऐसा बन गया कि उसे वापस जाना पड़ा अब वो दो बच्चों को लेकर जब यमो में वापस गई तो वहां का अधिकार ना वो बोड़ डाल सकती है ना वहां की नुक्री ले सकती है ना भाई वैन माता पिते पिता उसको मकान दे सकते है मना यह है अलग पहचान तो मेरा कहना यह है इसके साथ ही यह जो अलग पहचान वाली बात लोग करते है मैं जहां बार बात करूंगा किश्मिरी पंड़ितों के साथ क्या नहीं हुआ दर्बदर हो गए आज तक विख्वे पड़े हैं क्या दो साथ किश्मिरी पंड़ितों का यही कि गब भारत माता की जा कहते थे और आज तक उनके पाउं जो हैं वो नहीं लग पाए आज आप कितनी भी सुध हैं किश्मिरी पंड़ितों को दे दे सार लेकर अपनी जनम भूमी कोई नहीं शोड़ता मुधे जब भगवान राम ने श्रिलंका पर विज़े प्राफ्त की तो सोने की लंका को दे कर लक्षमन ने कहा कि भाईया राम जी हम यही सोने की लंका जो है यहां पर ही अपना राज पाड़ करते हैं के राजा बन जाते हैं और आजोदे आप भरत को दे देते हैं तो महदे हम सब जानते हैं कि उससे में राम जी ने कहा कि नहीं हमारी जो जनम भूमी है हम उसे नहीं शोड़ सकते क्योंके जननी जनम भूमी चा सुरुगा आपी गिरिये सिती के जनम भूमी हम सब से प्यारी है हमें सोने की लंका नी चाहिए किश्मीरी पंडितों को आप जो बर्जी दे दे लेकिन जब तक उनका पुनरवास नहीं होगा उनको चैन नहीं आएगा वो चाते हम अधर शमोदे तिन सो सत्तर की याड में तिन को सत्तर की याड में जमू किश्मीर को लूटा जा रहा था डवल्मेंट के नाम पर पैसा तो दिया जाता था पर ये पैसा कुछ परिवारों तक कहीं पहुंचता था लोकां तक नहीं पहुंचता था गरीबों तक नहीं पहुंचता गरीब गरीब ही रहा वो उठ नहीं सका और दारा 375 इसका की बज़ा से कश्मीर राज जो है वो पिछले राज्यों की श्रीनी में आ गया महोदेख मैं बताना जाता हूँ कि जिन परदेशों में 370 नहीं है तो बहां क्या बहुत परदेश डिवल पड़ी हुए महोदेख आज जिन परदेशों में 370 नहीं है वहां कारगार ने भी है वहां रोजगार भी है वहां पर लोग खुश हैं बड़ बड़े अस्पदान हैं मेडिकल कालेज हैं जिन परदेशी हैं लेकर जमू किश्मीर में कुछ नहीं क्यूंके बहां कोई जाना नहीं जाता महोदेख मैं धोड़ी सी बार करके अपना कारस्तान करहन करूँगा वेस्ट पाकिस्तान के रिफुजियों की दुरदशा जो है वो देखी नहीं जाती नके पास बोड डालने का हक नहीं है वो 70 भर्सों सा जम्मू किश्मीर में रह रहे हैं लेकर बोड नहीं डाल सकती अपना मकाar नहीं बना सकती जमीन नहीं कृन सकती मुदेख उंका राशन कार्ड नहीं है उनके बचे कालिज में नहीं बढ़ सके और जीने को मजबूर है अदेक्ष मोदे जी आज ये जो ग्रह मंद्री हमें शाजी ने है ये जो जहां पर परस्ताब संकल्ब और बिल लाया है जमू कश्मीर की डेसो लाख जनता जो है वो खुश है अदेक्ष मोदे जी शामा परसाद मुखर जी निया देश की एकटार घंदा के लिए प्राणों की वाजी लगा दी एक देश में दो परदान दो निशान दो संदान नहीं चलेंगे नहीं चलेंगे मोदे जी आज वस समय आया है के अदल विहरी वासपेजी जी दियंग्जार अपादे जी के सपने को साकार करने के लिए नरेंदर भाई मोदी जी की सरकार के नियुक्त तो मैं हमेशा जी ने ये हिमत दिखाई और आयज जे बिल जो है पास होने लगा है मुझे लगता है कि महाप्रिशों को भी शांती मिलेगी अज़ आक्षि मोदे मैं आप मुझे शारा कराएं मैं ज़ादा बाते ना करता हुआ इतना ही कहूँगा कि ये आज एक इतिहास दिने बाला है देश के क्रोड़ा और लोग जो देश वक्त लोग है वो देख रहे थे कि कब हो दिन आए जब नरेंद्र भाई मोदी देश के परधान मंतरी बने और हमिशा जी ग्राम मंतरी बने और दफा तिन सो सत्तर पता ना चले के कहां गई और दफा तिन सतर जमूद किश्मी से हट जाएगी इतने शम्त कहते हुए मैं आपका धन्यवार करता हूँ जाहिल जावार श्री ए राजा साब आप भी बालू जी बुलेंगी पहले आपकी नीता हैं बालू जी